स्वागत है आपका हमारे चैनल चूटोडियल प्लानेट में इस वीडियो में हम लोग दा आर्टिस्ट जो शिगा ने होया के द्वारा लिखा गया है उनके इस चैप्टर का हम लोग मेनिंग समझेंगे और अच्छे से समझेंगे जैसा कि आप लोग कमेंट करते हैं कि सर ऐस अब आप अच्छा लगे तो लाइक करके और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं और सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन भी दबा दे शीगा नेयोया जिनका जन 1883 और मिर्थ्यू 1971 में हुआ था इ मतलब एक नामी शौट स्टोरी राइटर हैं शौट स्टोरी राइटर मतलब लगू कथा लगू कहानी चोटी कहानिया जो लिखते हैं और 20th century 20th century 20th शताबदी के ठीक है 20th सताबदी के शौट स्टोरी राइटर हैं उन्होंने बहुत ही समवेदात्मक रूप में लिखा है किसके बारे में अपने लोगों जापान के लोगों के बारे में और उनके कल्चर उनकी सभिता संस्कृती के बारे में दा आर्टिस्ट यह जो चैप्टर है अनफॉल्स अनफॉल्स का मतलब होता है प्रसारित करना दिखाना हमारे हम लोगों को दिखाती है अनफॉल्स बिफोर अस दे वर्ल्ड ओफ टैलेंटेज जापानीज ब्वा एक टैलेंटेज जापानी लरका है उसी के बारे में यह हम दिखाते हैं जिसका नाम है सेवी इट शूज़ हाव दा एडर्ट वॉर्ल्ड ओफन काउज डेमेज टों सच टेलेंट्स यह दिखाता है कि कैसे यह जो एडर्ट वर्ड है यह जो व्यशक संसार है वो किस तरह एक टैलेंट को डेमेज करती है किस तरह एक टैलेंट को दब को दबाती है एक प्रतिभा को दबाती है एसी के बारे में एक कहानी है तो चलिए कहानी शुरू करते हैं कि है पहला परग्राफ है सेवी पैरेंट्स न्यू डैट सेवी के माता-पीता जानते थे कि कि वो खुद बाहर जाता था क्या खरीदने के लिए तो गौड गौड का मतलब होता है कद्दू कदीमा आप लोग समझते हों कि कद्दू ठीक है वो खरीदने के लिए जाता था अधर को पत्र स्फवाव मुधिल के लिए और जापान में रुप्या चलता है उसी तरह जापान में चलता है तो वो कुछ चैन में खरीदू एप करीद बाहर जाम और कलेक्शन और कैसे शीगर ही और जालद ही उन्यवैक्शंगर का कद्दू खरीद लेटा था कुछ ने जब वो घर आता था वो सबसे पहले गौड के टॉप पर मतलब कद्दू का जो उपरी सिरा होता है जहांपर उसकी डंटी लगी रहती है उसमें क्या करता था वो एक छेद करता था सापसुत्रा छेद and extract the seeds और उसके अंदर के जो बीज होते हैं और उसके अंदर का जो मल होता है जो गंदगी टैप का होता है वो निकाल देता था नेक्स्ट उसके बाद बता दे कि जो भाग कलर किया हुआ है जो लाइन वो आपके objective question में आएगा या आ सकता है इसलिए मैंने कलर कर दिया है उसके बाद वो जिसमें वो छेद करता था उसमें वो क्या करता था कुछ चाई की पतियां डाल देता था ताकि वो जो अनप्लीजन गॉर्ड स्मेल वो जो एकदम जो बेकार के जो गंद करता है कद्दू उसके अंदर का भाग जो बेकार का गंद करता है उससे छुटकारा पाने के लिए वो उसमें चाय की पती डाल देता था ठीक है He then fetched the sake उसके बाद वो fetch मतलब होता है लाना जाकर के लाना और sake का मतलब होता है जापान में एक परकार का liquid पीने वाला juice टैप का होता है जिसे sick कहते है जो चावल के रस से बनाया जाता है उसे sick कहा जाता है उसके बाद वो sick लाता था जो उसके पिता जी पीते होंगे तो उसके पिता के glass में जो बच जाता होगा which he had saved up from the dregs dregs का मतलब होता है जब juice पीने के बाद जब glass में कुछ बच जाती है उसे कहते हैं dregs ठीक है तो in his father's cup अपने पिता के cup में जो dregs बच जाती थे जो बुन्दे कुछ बच जाती थी उसे वो बचा लेता था and carefully polished the surface उसके बाद वो उस dregs से उस बुन्दों से वो कदू के चारो बगल उसके surface को उसके सतह को अच्छे से वो polish करता था साफ करता था दूसा paragraph है सेभी वाज passionately interested in gods सेभी जो है वो passionately passionately का मतलब होता है पूरे जुनून से वो उसका जो interest है उसकी जो रुची है वो पूरे जुनून के साथ किस में था gods में था कदू में था मतलब कदू को नया नया कदू अच्छा अच्छा कदू खोज के लाना उसको चमकाना उसके अंदर के beach को साफ कर देना वो सारा इसमें है आगे पढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे one day एक दिन as he was strolling strolling का मतलब होता है घूमना भटकना ठीक है strolling along the beach beach पर नदी के किनारे जो होता है beach होता है उसे कहते है नदी के किनारे वाले जगह जिस पर लोग घूमते हैं उसे beach कहा जाता है उस beach पर वो घूम रहा था absorbed in his favorite subject अपने favorite subject में खोया हुआ था सबसे उसका जो favorite wish है था उसमें वो खोया हुआ था he was startled by an unusual sight startled का मतलब होता है चौक गया किस चीज से चौक गया एक ऐसा दृष unusual sight का मतलब होता है जो दृष उसने कभी न देखा हो ऐसा दृष देखकर के वो चौक गया कैसा दृष उसने क्या देखा he caught a glimpse of the bald उसे गंजे की एक जहलक देखी glimpse का मतलब होता है जहलक bald मतलब होता है गंजा टकला होता है न तो उसकी उसे एक जहलक देखी alonged head of an old man hurrying out of one of the huts by the beach जोपरी पर से कुछ जोपरियां बीच पर से जहां पर वो खरा था वहां से कुछ जोपरियां दिख रही थी जिस पर एक alonged alonged का मतलब होता है लंबा ठीक है लंबा सर head मतलब सर लंबे सर वाला एक बुढ़ा आदमी था जिसका जो head है जिसका जो सर है वो गंजा था और वो hurrying out तेजी से वो है जोपरियों से होकर के गुजर रहा था ठीक है what a splendid God उसने सोचा कि वाओ कितना एकदम जबरदस्त कद्दू है उसे लगा कि कद्दू है क्योंकि वो हमेजा उसी सोच में खोया रहता था तो उसे लगा कि कितना मस्त कद्दू है कोई अपने सर पे इस कद्दू को ले जा रहा है उसे ये लगा the old man disappeared जो बुड़ा अदमी है वो गायब हो गया disappeared का मतलब गायब हो ना गायब हो गया from the site उस जगह से wagging his bald pine pate wagging का मतलब होता हिलाना मतलब हिलाते हुए और pine pate का मतलब होता है सेवी को अपनी गलती का हैसास हुआ and he stood there laughing loudly to himself और वो खुद पर जोर जोर से हंसने लगा he laughed all the way home वो घर तक हंसते हंसते आया कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है तो like कर दें और बता दें कि मेरा एक नया चैनल मैंने बनाया है proud to be bihari उसका link मैं दे दूँगा description में और comment box में आप अगर मेरे चैनल पे जाएंगे तो सबसे पहले मेरा नया चैनल मिलेगा आपको तो उसे please subscribe कर दें ताकि उस पर बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं कैसा वीडियो आएगा उसमें मैंने बता दिया है वीडियो में प्लीज सबस्क्राइब कर दें दोस्तों इतना तो आप कर सकते हैं मेरे लिए चैनले शुरू करते हैं तीसरा पराग्राप whenever he passed a grocery जब भी वो एक grocery से पास करता था grocery मतलब किसी किराने के दुकान से या क्यूरियो शॉप क्यूरियो शॉप का मतलब होता है जिस जहां पर तरह तरह के खिलों ने डिजाइन वाले अलग-अलग डिजाइन के जो कुछ स्वस्तों मिलती है उसे क्यूरियो शॉप कहा जाता है वहां से एक confessners confessner का मतलब होता है जो हलवाई होता है उसके दुकान के पास से In fact, वास्तम में Any place that sold gods किसी भी जगह से जहां पर कदू भिखते थे जब भी वो वहां से गुजरता He stood for minutes on end वो कुछ minute तक खरा रहता वहां पे His eyes glued to the window appreasing the precious fruit उसकी आँखें glued glued का मतलब होता है चिपक जाना चिपक जाती थी और वो window से खिरकी से जहाक करके देखता था उस दुकान में उस precious fruit को मतलब कदू को जो उसके लिए तो precious था महतुपूर्ण था कीमती fruit था ठीक है appreasing appreasing का मतलब मुल्यांकन करना कि ये कैसा कदू है कितने का कदू होगा ठीक है ये सब चीजें वो सोचता रहता था जब ही किसी दुकान से गुजरता अगला है सेवी बाराइस साल का लरका था और अभी भी वो प्राइमरी स्कूल में ही था ठीक है क्योंकि उसे पढ़ने में मन नहीं लगता था उसे इसी चीज में मन लगता था after class class के बाद instead of playing with the other children दूसरे बच्चों के साथ खेलने के बजाए he usually wondered about the town वो समानितया शहर के इधर उधर घूमता था looking for gods कद्दू की खोज में then in the evening फिर साम में he would sit cross-legged वो पैर मोर करके बैठ जाता in the corner of the living room जिस रूम में वो रहता उस रूम के corner में कोने में working on his newly acquired fruit वो जो नया जो अपना fruit लाया था जो कद्दू लाता उस पर काम करने के लिए बैठ जाता when he had finished treating it जब वो इसका treatment उसका जो treat वो जो करता था बीज निकालना, polish करना ये सब जब कर लेता he poured in a little sick वो उसमें कुछ little sick डालता ठीक है वो sick समझा दिया है हम inserted a cork stopper cork stopper का मतलब होता है छेद को बंद करने के लिए जो cork जो rubber लगाई जाती है which he had fashioned himself जो cork उसने खुद बनाई थी wrapped it in a towel उस कद्दू को एक towel में लपेट कर एक तॉलिय में लपेट कर put this in a teen teen मतलब especially kept for the purpose मतलब वो एक teen बनाया था teen तो आप समझते है teen जो होता है उसमें वो क्या करता उसको रख देता जो सिर्फ वो कद्दू को रखने के लिए उसने वो teen का बनाया था कद्दू रखने वाला and finally और अंत में place the whole thing in the charcoal foot warmer charcoal foot warmer का मतलब क्या होता है charcoal समझते है koila और जो foot warmer का मतलब होता है ठंडी के दिनों में जो पैर गर्म करने के लिए ठीक है आग तापना हम लोग कहते हैं तो आग तापने के लिए पाउँ सेखने के लिए जो हम लोग charcoal जलाते हैं जो koila जलाते हैं उसके उपर में वो इस टीना को रख देता देन ही वेंट टू बेड उसके बाद वो बेड पर चला जाता सोने के लिए अगला परागरा परते हैं अगले सुबह वो उठता वो टीन को खोलता और गौड को ध्यान से देखता परिक्षन करता उसका अग में पकती वो ठीक है आग का गौड लगता था उस हल गौड पर उस कध्दू पर तो यह थोह। आकली डीम हो जाता का मतलब होता है वो गीला टैप चिपका नम हो जाता उसका चमरा उसka स्कीन कध्दू का फ्रॉम दा ओवर्नाइट ट्रीटमेंट पूरी रात जो उसका जो ट्रीटमेंट होता आग में उसकी वज़ा से वो नम हो जाता ठीक है एकदम सॉफ्ट हो जाता सेबी उड गेज एडोरिंगली एड इस ट्रेजर ट्रेजर का मतलब होता है खजाना और एडोरिंगली का मतलब होता है एकदम प्यार से ठीक है वो क्या करता है एकदम प्यार से अपने खजाने को देखता गेज मतलब होता है निहारना ध्यान से देखना अपने खजाने को दे देखता, before tying a string around the middle, मतलब कदू के बीच में string का मतलब होता है तार, tie का मतलब होता है बांधना, कदू के बीच में तार से बांधने से पहले वो उससे देखता अच्छे से, and hanging it in the sun to dry, मतलब सूरज के धूप में, धूप में जब उसे सुखाने के लिए देता, उससे पहले वो school, उसके बाद वो school के लिए तयार हो जाता, say we lived in a harbor town, say we एक harbor town में रहता था, harbor का मतलब होता है बंदरगा, बंदरगा आप लोग समझते हैं, बंदरगा मतलब नदी के किनारे में, समुद्र के किनारे में जो शहर रहती है, उसे बंदरगा कहते हैं, उस town को, उस शहर को harbor town कह तो सेभी एक हारबर टाउन में रहता था और याद्यपी इट वाज ओफिसियली एक शहर था ठीक है लेकिन छोटा सा सहर था जापान भी एक छोटा सा देश है उसमें शहर भी छोटा छोटा होगा one could walk from one into other in a matter of twenty minutes कोई भी वैक्ती सिर्फ बीस मिनट में उस शहर के एक छोट से दूसरे छोट तक जा सकता था सेभी वाज अलवेज वांडरिंग अबाट दे स्ट्रीट सेभी हमेशा गलियों में घूमता रहता था and had soon और जल्द ही come to know every place हर जगह की जानकारी उसे मिल गई हर जगह के बारे में वो जान गया that जहां sold gods जहां कद्दू बेचे जाते थे and to recognize almost every god on the market और market के हर एक कद्दू को वो पहचानने लगा था कि कद्दू कितने परकार के होते हैं ठीक है चली अगला पराग्राफ देखते हैं he did not care much about the old gnarled gnarled मनत होता है एठा हुआ यह ठीला जो एठा हुआ जो कद्दू होता है जो टेढ़े मेड़े जो कद्दू होते थे उन्हें वो केर नहीं कर था उस पर वो ध्यान नहीं देता उन्हें पसंद नहीं था पिकुलियरी फॉर्मड गॉड्स पिकुलियरी का मतला होता है अजीब गरीब अजीबो गरीब ढंक से जो कद्दू बने होते थे टेढ़े मेड़े कद्दू जो दूसरे जो कद्दू बेचने वाले होते थे वो जो जमा करते थे उन कद्दू को यह पसंद नहीं करता था और सिमेट्रिकल कद्दू होता था सिमेट्रिकल मतलब ऐसे ऐसे गोल्ड टैप का कद्दू ठीक है इसका पिक मैं दे दूँगा आप लोग देख सकते है अगला पाराग्राफ में क्या है कि उसके घर पर सेवी के घर पर कोई महमान आया था उसके पिता के लिए तो क्या बात होती है वो आदमी कहता है कि तुम्हारे बच्चों में सिर्फ एक बच्चा एकदम साधारन दिख रहा है said a friend of his father उसके पिता के किसी दोस्त ने कहा who had come to call जो उनसे भेट करने के लिए आया था he pointed at the boy उसने लरके की तरफ पॉइंट किया इशारा किया who was sitting in the corner beasily polishing a plain round gourd जो लरका किसी कॉर्णर में बैठ कर कोने में बैठ कर उस गोल कद्दू को plain करने में polish करने में busy था उसकी तरफ इशारा करके दिखाया उसके पापा के दोस्त ने कि ये लरका एकदम simple दिख रहा है fancy a lad spending his time playing around like that with gods उसके पिता ने क्या कहा कि ये जो लरका है वो अपना जो time है spend मतलबता है बिताना वो अपना सारा time खेलने के बजाए इस कद्दू के साथ खेलने में बिताता है कद्दू के साथ ही वो खेलता है said his father giving sevy a discussed look sevy की तरफ एकदम discussed look से एकदम घ्रना वाले दृष्टी से देखते हुए अजीब तरह से देखते हुए sevy के पापा ने कहा कि ये हमेशा कद्दू के साथ ही खेलता रहता है see here इधर देखो sevy my lad sevy मेरे लरके said the friend दोस्त ने कहा there is no use just collecting lots of those things कोई भी फाइदा नहीं है इस तरह की चीज़ें इकठा करने का it's not the quantity that counts you know तुम जानते हो कि ये सारी चीज़ें कोई माइने नहीं रखती what do you want to do is to find one or two really unusual ones तुम जो ये हमेशा एक दो कद्दू खोजते रहते हो ये बेकार की चीज़ें है I prefer this kind and said sevy sevy ने कहा कि मुझे ये चीज़ें अच्छी लगती है इसलिए मैं करता हूँ and let the matter drop और उसने इस बात को खत्म कर दिया वो जो वारतालाप हो रही थी उसको खत्म कर दिया sevy's father and his friend started talking about God sevy के पिता और उसके दोस्त ने उनके दोस्त ने कद्दू के बारे में बात करना शुरू कर दी बेकिन किसे शहर का नाम है ठीक है बेकिन होगा यहां पर बेकिन्स गॉड क्या तुम्हें याद है वो बेकिन का कद्दू they had at the agricultural show last spring पिछले वसंत रितू में agricultural show हुआ था कोई करशी से संबंधित कोई मेला लगा था जिसमें वो एक कद्दू रखा गया था said his father उसके पिता ने कहा it was a real beauty wasn't it कितना सुन्दर कद्दू था वो yes I remember that big long one यहां मुझे याद है वो एकदम बरा सा लंबा सा कद्दू ठीक है अगला पराग्राफ चलते है चलिए अगर आप रागर आप दिखते है दोस्ते अगर फिर कह दूं कि please मेरी नए चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें ठीक है तो अगला है कि as Sevy listened to their conversation Sevy उनके बातों को सुन रहा था he was laughing inwardly वो अंदर ही अंदर हस रहा था the bacon's god had made quite a stir at the time उस समय बेकिन का जो कद्दू था उसने एक दम एक stir एक जमघट बना दिया था ठीक है लोग उसे देखने के लिए दूर दूर से आये थे कि कितना बड़ा कद्दू था वो but when he had gone to see लेकिन जब वो वो देखने के लिए गया having no idea of having no idea of course who बेकिन might be वो जब वो देखने के लिए गया और उसे idea नहीं था कि बेकिन क्या है कैसा कद्दू होगा क्या चीज होगा he had found it rather a stupid looking object and had walked out of the store और उसे ने देखा कि एकदम stupid type का एकदम बेकार चीज है बेकार type को उसे अच्छा नहीं लगा सेवी को अच्छा नहीं लगा था वो चीज और वो सो से बाहर आ गया था ठीक है अगला है I didn't think so much of it मैं ऐसा कुछ नहीं सोचता interrupted सेवी सेवी ने उनकी बातों को कारते हुए कहा it's just a clumsy great thing ये बस एक भद्दा साथ कोई वस्तू था उस कद्दू को जिसे लोग दूर दूर से देखने के लिए आये थे वो सेवी को पसंद नहीं था तो सेवी ने कह दिया कि वो एक कलंपसी कलंपसी का मतलत होता है एदम बे ढंगा भद्दा ठीक है तो कलंपसी वस्तू था what's that क्या है ये he shouted वो चिलाए when you don't know जब तुम नहीं जानते हो उसके पिता ने sorry यहाँ पे एक लेंजूट गया his father opened his eyes wide in surprise and anger उसके उनके पिता ने अपनी आखे खोल चौरी कर ली किसमें? surprise आस्चरी से और एक्दम गुस्य से what's that क्या है ये he shouted वो चिलाए उनके पिता चिलाए when you don't know what you are talking about you should better shut up जब तुम नहीं जानते हैं कि तुम किस चीज के बारे में बात कर रहे हो तो बहतर होगा कि तुम चुप रहो Sebi did note say another word Sebi ने कुछ भी नहीं कहा उसके बाद Sebi चुप हो गया ठीक है दोस्तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा अगला इसके बाद जो बचा हुआ है चैप्टर वह मैं अगले पार्ट में बता दूँगा ठीक है तो यहां तक कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं चैनल को लाइक कर दें सब्सक्राइब के बाद बेल आइकों दवा दें और मेरे नए चैनल प्लीज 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 वीडियो देखने के बाद शपोर्ट करें थैंक यू समच बवाई टेक केर